बनेसकाठामा दर वर्षे सतत गगरता दाडमना भाव खेरूतों माटे चीन्तानों विशे बनें वझें भनेंुछे लाखंडीं अने थराद विस्तारमा मोट्रापाय दाडमना भगीचा चे दर वर्षे शियाडा मा दाड़मना बगीचा मा दाड़म मोट्यावा उत्पादन थाई छे, परनतो ओछा भावने कारणे खेडूतों ने वेपार्यूने मुश्केली वधी छे, दाड़मना बगीचा मा वरश दर्म्यां थतो जन्तूना अशक ने खातना खर्च सामे अगाउ दाडम पचास्थी सित्ते रूपया प्रती किलो हॉलसल मार्केड मा वेचाती हती। परन्तु आवर्षे हॉलसल मार्केड मा 25 थे 35 रूपया मडी राचे। जेना कारण खेडू तो नीहाला की वती से। खेडूतने कोई दवा मो पॉबलम परतो शाषी। दवा सोटी सोटी मरी या पलगायो एन रिते खेडूतने पिष्टी रूपया आवताता उन विश रूपया कूटाई से एवी रिते हे छे दाडम साइब। तकली तो शाइब खूब बिते रात ना ठाटे मरा साँ। खरी अमें अतियर अपकोँ चाहत वरती खेटी करातार अमाने शो रूपया मलता था अतियर आ दाडम ने खेटी करांचां। पर मने 2 रूपया दाडम कुटाई से अमाने कौन आनो खर्चों कौन अतियर दोवा दोवा ना पैस्या न थी मलता अमारे आ सरकरकने अमें मागने करांचां। कि आ दाडम ने खेटी करवी कि अमारे शेर हीती करवी। अमारे आ खेती करता हमारे आल तोपोखावा दाड़ों से अमारे शोकरों के कुटब शेने न भाडूं। इद मारी मोटी तकली थाई पड़ी छे। दाडम नो उत्पादन तो सारों से आवकते पना गया वर्ष करतों आ वर्षे बजार बाव मंदों छे। उत्तर भारत्ती व्यापारियों आवए से साहुत्ती आवए से ए लोकों नो केवो एवो शेगा मारे त्यों भारीस ठंडी ने कारणे बजार उपरती न थी। इतले आवकते बजार बाव मंदों छे। खिडूतों परिशान छे। खिडूतों बाव टेक्टरोयों ने आवाजु थी। आवाजु वेचवाम मांटे परिशान छे।